नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Update Your GS में। दोस्तों, यह हमारा CTET paryawaran 2020 का भाग दो है और भाग दो में भी 50 प्रश्न शामिल किए गए हैं। ठीक है, तो अब हम भाग दो के पहले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, वाहनों में किस ईंधन का प्रयोग करने से सबसे कम प्रदूषण होता है? ऑप्शन ए है पेट्रोल, ऑप्शन बी है सीएनजी गैस, ऑप्शन सी है डीजल, ऑप्शन डी है मिट्टी का तेल। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर इक्यावन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, सीएनजी गैस। क्वेश्चन नंबर इक्यावन का right answer B, CNG gas. Next question देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बावन, कुछ जानवर तूफान या भूकंप आने का पूर्व अनुमान लगा लेते हैं, क्यों? सूंघने की शक्ति से, देखने की शक्ति से, चखने की शक्ति से, महसूस करने की शक्ति से। तो क्वेश्चन नंबर बावन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर चार, महसूस करने की शक्ति से। महसूस करने की शक्ति से तूफान या भूकंप आने का पूर्व अनुमान लगा लेते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तिरपन। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, काली मिट्टी में मुख्यतः बोई जाने वाली फसल कौन सी है? बाजरा, ज्वार, सोयाबीन, सरसों। तो क्वेश्चन नंबर तिरपन का जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, सोयाबीन। सोयाबीन काली मिट्टी में मुख्यतः बोई जाने वाली फसल है दोस्तों। राइट आंसर क्वेश्चन नंबर तिरपन का सी, सोयाबीन। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप हमारे Paryawaran ctet 2020 के भाग एक को ना देखे हों तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर भाग एक को देख लीजिए, उसमें भी पचास प्रश्नोत्तर शामिल हैं, वहाँ भी बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न हैं, आप देख सकते हैं, आपको हेल्प मिलेगी। दोस्तों यह जो सीरीज है वह यह स्पेशल CTET, CTET वालों के लिए है, CTET paryawaran के लिए है। ठीक है, CTET paryawaran के लिए है और तो अन्य परीक्षाओं के लिए भी तो है भी, पर CTET paryawaran के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। चौवन नंबर क्वेश्चन है, जीवन रक्षक घोल यानी ओ आर एस बनाने के लिए किन वस्तुओं का उपयोग करेंगे? पानी नमक शक्कर, पानी शक्कर मेथी, पानी नमक सौंफ, पानी शक्कर जीरा। क्वेश्चन नंबर जो चौवन है और चौवन का जो राइट आंसर है उसका ऑप्शन ए हो जाएगा, पानी नमक शक्कर। पानी नमक शक्कर जीवन रक्षक घोल ओ आर एस बनाने के लिए उपयोग है, उपयोग करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है हमारा पचपन।
कान का संबंध सुनने से है तो त्वचा का संबंध किससे है? सूंघने से, चखने से, छूने से, बोलने से। तो क्वेश्चन नंबर जो पचपन है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, छूने से। कान का संबंध सुनने से है तो त्वचा का संबंध छूने से है। राइट आंसर सी हो जाएगा पचपन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छप्पन। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, तीन दिशाओं से समुद्र से घिरा कौन सा देश है? तीन दिशाओं से समुद्र से घिरा हुआ कौन सा देश है? चीन, पाकिस्तान, म्यांमार, भारत। तो क्वेश्चन नंबर छप्पन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, भारत तीन दिशाओं से समुद्र से घिरा हुआ देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है सत्तावन। दोस्तों अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारा अगला आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, भारत कितनी दिशाओं में समुद्र से घिरा हुआ है? अभी हमने बताया भारत कितनी दिशाओं में समुद्र से घिरा है, तो तीन दिशाओं से घिरा हुआ है। राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अट्ठावन नंबर, गेहूं कटाई से संबंधित त्यौहार कौन सा है? गेहूं कटाई से संबंधित त्यौहार कौन सा है? पोंगल, बैसाखी, ओलम, विशु। तो गेहूं कटाई से संबंधित त्यौहार आपका है बैसाखी दोस्तों, बैसाखी। ऑप्शन बी हो जाएगा right answer, Baisakhi. Next question देखेंगे, क्वेश्चन नंबर उनसठ, रेगिस्तान में पाई जाने वाली वनस्पति में कौन सी विशेषता होगी? चौड़ी पत्तियां, शंकु के आकार की पत्तियां, लंबी पत्तियां, कांटेदार पत्तियां। तो क्वेश्चन नंबर जो उनसठ है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कांटेदार पत्तियां। रेगिस्तान में पाई जाने वाली वनस्पति में कांटेदार पत्तियां विशेषता होंगी। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर साठ, रतौंधी रोकने के लिए भोजन में क्या लेना उपयुक्त होगा? आलू, मूली, टमाटर, गाजर। तो रतौंधी रोकने के लिए भोजन में गाजर लेना उपयुक्त होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इकसठ, सरपंच का कार्यकाल कितने वर्ष तक होता है? आप सभी जानते हैं कि पाँच वर्ष तक होता है। दोस्तों इसमें कुछ सिंपल भी क्वेश्चन है, पर सिंपल भी क्वेश्चन परीक्षाओं में आ जाते हैं और गलत करके आ जाते हैं, इसलिए सिंपल और कठिन दोनों क्वेश्चनों को साथ साथ देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बासठ, बासठ नंबर क्वेश्चन है, थैली नुमा आकार है मेरा, खाना बचाना काम है मेरा, बताओ मैं कौन हूँ। यह पहेली है। थैली नुमा आकार है मेरा, खाना बचाना, यहाँ पे खाना पचाना होगा दोस्तों, खाना पचाना। थैली नुमा आकार है मेरा, खाना पचाना काम है मेरा, बताओ मैं कौन हूँ। हृदय, फेफड़े, अमाशय, वृक्क या किडनी। तो क्वेश्चन नंबर बासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अमाशय। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, एक साथ बहुत से समुद्री जीवों के मरने का समूह, मरने का प्रमुख कारण क्या है? एक साथ बहुत से समुद्री जीवों के मरने का प्रमुख कारण क्या है? तेल का फैलाव, मीठा पानी, जीवों की वृद्धि, खारा पानी। तो क्वेश्चन नंबर तिरसठ का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, तेल का फैलाव। राइट ऑप्शन ए तिरसठ नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौंसठ, कौन सा जानवर बिना पानी पिए अधिक दिनों तक जीवित रह सकता है? ऑप्शन ए हाथी, ऑप्शन बी ऊंट, ऑप्शन सी घोड़ा, ऑप्शन डी बैल। तो हम सभी जानते हैं कि ऊंट, ऊंट एक ऐसा जानवर है जो बिना पानी पिए बहुत अधिक दिनों तक रह सकता है। दोस्तों आपको एक बात और बता दें कि इससे ज़्यादा, इससे ज़्यादा ऊंट से भी ज़्यादा लंबे समय तक बिना पानी पिए रह सकने वाला जीव है जिराफ, और जिराफ से भी अधिक लंबे समय तक बिना पानी पिए रह सकने वाला जीव है कंगारू चूहा। ठीक है दोस्तों, आपको जानकारी के लिए बता दें कि ऊंट से भी ज़्यादा जिराफ और जिराफ से भी ज़्यादा दिनों तक रह सकने वाला जानवर है कंगारू चूहा। दोस्तों आपको यह बताना ज़रूरी है कि कंगारू के बारे में, कंगारू के सॉरी दोस्तों, जो कंगारू चूहा है वो दो दो वर्षों, दो दो वर्षों, तीन तीन वर्षों तक बिना पानी पिए तक रह सकता है। तो आगे क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, भोजन के पोषक तत्व विभिन्न अंगों तक कैसे पहुंचते हैं? रक्त से, हवा से, पानी से, ग्लूकोज से। तो भोजन के पोषक तत्व विभिन्न अंगों तक कैसे पहुंचते हैं दोस्तों बताइए? तो रक्त से पहुंचते हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर, रक्त से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर छाछठ, कौन सा राज्य मध्य प्रदेश का पड़ोसी राज्य है? बिहार, हरियाणा, महाराष्ट्र, उत्तर उत्तराखंड। क्वेश्चन नंबर जो छाछठ है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य मध्य प्रदेश का पड़ोसी राज्य है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है सड़सठ। दौड़ने के तुरंत बाद ऊर्जा के लिए कौन सा पदार्थ लेना चाहिए? शरबत, रोटी, दाल, पानी। तो क्वेश्चन नंबर सड़सठ जो है सिक्सटी सेवन, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दौड़ने के तुरंत बाद ऊर्जा के लिए शरबत लेना चाहिए। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा अड़सठ, सिक्सटी एट। इनमें से कौन सा रोग संक्रामक है? हृदयघात, आंख का आना, पेट दर्द, सिर दर्द। तो क्वेश्चन नंबर अड़सठ का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी हो जाएगा, आंख का आना संक्रामक रोग है। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, सिक्सटी नाइन। वर्षा में कौन सहायक है? वर्षा में कौन सहायक है? वृक्ष, पशु, मिट्टी, खनिज। तो सिक्सटी नाइन क्वेश्चन नंबर का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन ए वृक्ष। वर्षा में कौन सहायक है? वृक्ष। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सत्तर। दोस्तों अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिएगा और हमारे चैनल Update Your GS को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारी अगले आने वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, रीना इस वर्ष ग्राम पंचायत चुनाव में प्रथम बार मतदान करने जा रही है, उसकी न्यूनतम आयु क्या है? पच्चीस वर्ष, सत्रह वर्ष, अठारह वर्ष, इक्कीस वर्ष। तो यह क्वेश्चन आप लोग बताइए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर जो सत्तर है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अठारह वर्ष। दोस्तों वीडियो कैसा है कमेंट में आप लोग ज़रूर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर। किस ऊर्जा से चलने वाली गाड़ी तेज बारिश के मौसम में कम दूरी तक चलेगी? सौर ऊर्जा, LPG, petrol, diesel. Question number इकहत्तर का राइट आंसर बताइए दोस्तों, ऑप्शन चार हैं।
ये सब
राइट आंसर ए हो जाएगा सौर ऊर्जा।
हाँ चार चक्कर घूमत है सारा दिन
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे।
हाँ मगर दुलारे रहे।
क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, गर्मी का संबंध बसंत और ग्रीष्म ऋतु से है तो सर्दी का संबंध किस ऋतु से है? इसका राइट आंसर बताइए। ऑप्शन ए है शरद और हेमंत, ऑप्शन बी है वर्षा और शरद, ऑप्शन सी है हेमंत और शिशिर और ऑप्शन डी है वर्षा और शिशिर। तो इन चारों में से राइट आंसर क्या होगा दोस्तों बताइए। बहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी,
संझा बजे
हेमंत और शिशिर। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, पेड़ पौधों में सांस लेने के लिए कौन सा अंग है? फूल, पत्ती, तना, जड़। पेड़ पौधों में सांस लेने के लिए पत्ती, पत्ती है। ठीक है दोस्तों, पेड़ पौधे पत्ती की सहायता से सांस लेते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा चौहत्तर, सेवेंटी फोर। भारत के किस प्रदेश में अधिक सोना पाया जाता है? आपको बताना है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक। तो यहाँ जगह पूछा है दोस्तों, भारत के किस प्रदेश में सबसे अधिक सोना पाया जाता है? तो भारत में सबसे अधिक सोना कर्नाटक राज्य में पाया जाता है। और अगर उत्तर प्रदेश में पूछे तो उत्तर प्रदेश में सोना कहाँ जगह पाया जाता है, आप कमेंट में उसका आंसर जरूर बताइएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, वीडियो कैसा है कमेंट में जरूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, शरीर के विभिन्न भागों में ऑक्सीजन कौन पहुंचाता है?
अम्मा हम हाँ
शरीर के विभिन्न भागों में ऑक्सीजन कौन पहुंचाता है? Iodine option A, option B protein, option C haemoglobin, option D vitamin. तो क्वेश्चन नंबर पचहत्तर जो है उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हीमोग्लोबिन शरीर के विभिन्न अंगों में ऑक्सीजन पहुंचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर,
कहीं बिटिया वही
मानव शरीर में कौन सा अंग छानने का कार्य करता है? मानव शरीर में कौन सा अंग छानने का कार्य करता है? हृदय, आमाशय, किडनी या वृक्क, फेफड़े। तो इसका जो राइट आंसर है आप लोग बताइए क्या होगा? किडनी होगा। Right answer C. Question number छिहत्तर का राइट आंसर सी, वृक्क या किडनी। वृक्क को ही किडनी भी कहते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, हिमालय पर्वत से निकलने वाली नदी कौन सी है? हम सभी जानते हैं कि हिमालय पर्वत से निकलने वाली नदी कौन सी है, तो है गंगा नदी। Option B right answer, Ganga नदी।
हेलो।
अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है अठहत्तर। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, पाचन तंत्र में अंगों का सही क्रम कौन सा है?
दूसरे होई गए।
पाचन तंत्र में अंगों का सही क्रम कौन सा है? ऑप्शन ए है बड़ी आंत, छोटी आंत, बड़ी आंत, छोटी आंत, आमाशय।
पापो लगे बतिया।
ऑप्शन बी है बड़ी आंत, आमाशय, छोटी आंत। ऑप्शन सी है छोटी आंत, आमाशय, बड़ी आंत। ऑप्शन डी है आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठहत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा,
हाँ बिट्टी कहत
आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत।
मन नहीं लागत हियाँ जीव बियाई बाबा।
ठीक है दोस्तों,
बैठे बैठे कतौ निकले के नहीं होत बा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा दोस्तों उन्यासी, सेवेंटी नाइन। कपड़े किस ऋतु में जल्दी सूखते हैं? हम सभी जानते हैं कि कपड़े ग्रीष्म ऋतु में जल्दी सूखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ग्रीष्म ऋतु। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है अठहत्तर नंबर, क्वेश्चन नंबर है अस्सी नंबर है दोस्तों। हिमालय को हिमघर क्यों कहा जाता है? हिमालय को हिमघर क्यों कहा जाता है या क्यों कहते हैं? ऑप्शन ए है हिमालय से नदियां निकलने के कारण, ऑप्शन बी है हिमालय का बर्फ से ढका होने के कारण, ऑप्शन सी है हिमालय की अत्यधिक ऊंचाई होने के कारण, और ऑप्शन डी है हिमालय में प्रदूषण ना होने के कारण। तो आप बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, हिमालय का बर्फ से ढका होने के कारण। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर अठ एट्टी वन, इक्यासी, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? तो दोस्तों यह ध्यान दीजिएगा कि घेंघा रोग पूछा है, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? Option A chlorine, option B वसा, option C protein, option D iodine. तो आपको यह कतई नहीं बोलना है कि घेंघा रोग प्रोटीन की कमी से होता है या विटामिन ए की कमी से होता है। तो घेंघा रोग किसकी कमी से होता है दोस्तों? ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? घेंघा रोग। बचपन से पढ़ते आए हैं कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? घेंघा रोग। टीवी में प्रचार में भी बताता है कि घेंघा रोग किस कमी से कारण होता है, तो आयोडीन की कमी से कारण। आयोडीन कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो घेंघा रोग होता है। तो इसको कभी नहीं भूलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर बयासी, बयासी नंबर क्वेश्चन है, स्वस्थ मानव शरीर का तापक्रम कितने डिग्री फारेनहाइट होता है? स्वस्थ मनु स्वस्थ मानव शरीर का तापक्रम कितने डिग्री फारेनहाइट होता है? ऑप्शन ए है 99 डिग्री फारेनहाइट, ऑप्शन बी है 95 डिग्री फारेनहाइट, ऑप्शन सी है 98.4 डिग्री फारेनहाइट, ऑप्शन डी है 100 डिग्री फारेनहाइट। तो क्वेश्चन नंबर जो बयासी है इसका राइट आंसर हो जाएगा 82, 82 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 98.4 डिग्री फारेनहाइट। और दोस्तों आप लोग कमेंट में बताइए कि इसको जो केल्विन में कितने होता है, कितने केल्विन होता है और कितने डिग्री सेल्सियस में होता है। जैसे स्वस्थ मानव शरीर का तापक्रमान तापमान कितने डिग्री सेल्सियस होता है वो बताइए, और कितने केल्विन होता है, तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मानव शरीर का तापमान तीन में होता है, एक होता है सेल्सियस में, एक होता है फ़ारेनहाइट में, एक होता है केल्विन में। तो आप इसका आंसर कमेंट में ज़रूर दीजिएगा दोस्तों, भूलिएगा मन नहीं, किताब से ही देख के दीजिएगा, पर दीजिएगा ज़रूर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे, क्वेश्चन नंबर तिरासी, बड़े बड़े बालों वाला जानवर कौन से क्षेत्र में पाया जाता है? हिमालय क्षेत्र, मरुस्थलीय क्षेत्र, डेल्टा क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र। तो बड़े बड़े बालों वाला जानवर कौन से क्षेत्र में पाया जाता है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर तिरासी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हिमालय क्षेत्र में बड़े बड़े जानवरों वाला, बड़े बड़े बालों वाला जानवर हिमालयी क्षेत्र में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर है चौरासी, एट्टी फोर नंबर क्वेश्चन। इनमें से कौन, इनमें से किन पौधों में औषधि गुण है? इनमें से किन पौधों में औषधि गुण है? आम, बेर, ऑप्शन ए आम बेर, ऑप्शन बी जामुन पलाश, ऑप्शन सी पपीता जामफल, ऑप्शन डी तुलसी नीम। तो हम सभी जानते हैं कि औषधि गुण वाले पौधे इसमें से हो जाएंगे तुलसी और नीम। सभी जानते हैं कि तुलसी और नीम औषधि गुण वाले औषधि गुण वाले पौधे हैं। ठीक है, अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे पचासी, और पचासी नंबर हमारा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है पचासी नंबर क्वेश्चन, तीनों सेनाओं का प्रधान सेनापति कौन होता है? सेना प्रमुख, राष्ट्रपति, राज्यपाल, प्रधानमंत्री। तो क्वेश्चन नंबर पचासी का राइट आंसर हम सभी जानते हैं कि तीनों सेनाओं का प्रधान सेनापति राष्ट्रपति होता है दोस्तों। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छियासी, कौन सा पक्षी अपना घोंसला नहीं बनाता? ये कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। तो हम आपको बता दें कि कोयल, कोयल जो होती है वह अपना घोंसला नहीं बनाती है, वह कौवे के घोंसले में अपना जो भी है अंडा बच्चा जो भी है देती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सत्तासी, उल्टी दस्त होने पर डॉक्टर द्वारा ओ आर एस घोल क्यों दिया जाता है? पानी एवं लवण की पूर्ति के लिए, मोटा होने के लिए, स्वाद बढ़ाने के लिए, हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए। तो दोस्तों आपको बता दें, उल्टी दस्त होने पर डॉक्टर द्वारा O R S, O R S, O R S जो घोल दिया जाता है वह दिया जाता है दोस्तों पानी एवं लवण की पूर्ति के लिए। पानी एवं लवण की पूर्ति के लिए क्वेश्चन नंबर सत्तासी का राइट आंसर ए हो जाएगा, पानी एवं लवण की पूर्ति के लिए उल्टी दस्त होने पर डॉक्टर द्वारा ओ आर एस घोल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है अट्ठासी, ब्रेड खराब होने का प्रमुख कारण क्या है? ब्रेड सूखा होने के कारण, तेज प्रकाश में होने के कारण, वायुरोधी डिब्बे में रखने के कारण, <clears throat> ब्रेड में नमी होने के कारण। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो अट्ठासी है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, ब्रेड खराब होने का प्रमुख कारण क्या है, तो हो जाएगा इसका ऑप्शन डी, ब्रेड में नमी होने के कारण ब्रेड खराब हो जाता है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नवासी, अंकुरित करके खाई जाने वाली चीज़ों का समूह कौन सा है? मतलब जो फूला के खाई जाती चीज़ें हैं वो कौन सा है? चना, मूंग, सोयाबीन, जीरा, सौंफ, अलसी, सरसों, धनिया, मेथी, बाजरा, मक्का, ज्वार। तो जो नवासी नंबर क्वेश्चन है इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए हो जाएगा, चना, मूंग और सोयाबीन, यह अंकुरित करके खाई जाने वाली चीज़ों का समूह है। Option A question number 89 का right answer option A. Question number देखेंगे अगला, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नब्बे नंबर क्वेश्चन, नब्बे नंबर क्वेश्चन है, राजेश तालाब में कुछ चीज़ें डाल रहा था, बताइए कौन से समूह की चीज़ें डूबेंगी? ऑप्शन ए कागज की नाव, कामा माचिस की तीली, ऑप्शन बी कंकड़ साबुन की टिकिया टिकिया, ऑप्शन सी प्लास्टिक की बाल खाली कटोरी, ऑप्शन डी हो जाएगा पानी से भरी आधी बंद बोतल कामा दवाई की पन्नी एल्युमिनियम की। तो क्वेश्चन नंबर जो नब्बे है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कंकड़ और साबुन की टिकिया तालाब में डालने पर डूब जाएंगी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा इक्यानवे, इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है, स्वास्थ्य और पर्यावरण को बचाने की दृष्टि से ईंधन का सबसे उपयुक्त क्रम कौन सा है? स्वास्थ्य और पर्यावरण को बचाने की दृष्टि से ईंधन का सबसे उपयुक्त क्रम, यह क्रम बताना है आपको। ऑप्शन ए हो जाएगा मिट्टी का तेल कामा लकड़ी और उपले comma LPG comma biogas. Option B हो जाएगा बायोगैस कामा एलपीजी कामा लकड़ी और उपले कामा मिट्टी का तेल। ऑप्शन सी हो जाएगा एलपीजी और उपले कामा मिट्टी का तेल कामा बायोगैस कामा लकड़ी। ऑप्शन डी हो जाएगा लकड़ी और उपले कामा एलपीजी कामा मिट्टी का तेल कामा बायोगैस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इक्यानवे नंबर क्वेश्चन का दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन बी बायोगैस, एलपीजी, लकड़ी और उपले, मिट्टी का तेल। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इक्यानवे का राइट आंसर बी। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे, क्वेश्चन नंबर बानवे।
एक बच्चा मोटा और थुलथुला है, पैरों में दर्द है, उसके लिए कौन सा खाना उपयुक्त होगा? दाल फ्राई, रोटी, चावल, मसालेदार। ऑप्शन बी है bread, biscuit, pastry cake. Option C है अंकुरित अनाज, सब्जियों का सूप और सलाद। Option D chips, burger, cold drink. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो बानवे है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अंकुरित अनाज, सब्जियों का सूप, सलाद, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है हमारा तिरानवे। ब्रेड पर पानी के छींटे डालकर उसे डिब्बे में बंद करके रखने पर कुछ दिनों बाद आप उसमें क्या परिवर्तन पाएंगे? ब्रेड सूख जाएगी, ब्रेड स्वादिष्ट स्वादिष्ट हो जाएगी, ब्रेड पर फफूंद लग जाएगी, ब्रेड मीठी हो जाएगी। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 93 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ब्रेड पर फफूंद लग जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा चौरानवे। नींबू को पानी में कैसे तैराया जाता है? ऑप्शन ए ज़्यादा नमक डालकर, ऑप्शन बी शक्कर डालकर, ऑप्शन सी कम पानी लेकर, ऑप्शन डी ज़्यादा पानी लेकर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौरानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ज़्यादा नमक डालकर नींबू को पानी में तैराया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा 95, पंचानवे नंबर क्वेश्चन। ऐसा कौन सा पक्षी है जिसकी आंखें सामने की तरह होती हैं? सामने की तरफ होती हैं? तोता, कबूतर, उल्लू, कौवा। तो यह कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है दोस्तों, पर इसका हम राइट आंसर बता रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 95 का ऑप्शन सी हो जाएगा उल्लू। उल्लू की आंखें सामने की तरफ होती हैं, जबकि तोता, कबूतर और कौवा की आंखें बगल बगल होती हैं। ध्यान दीजिएगा कि कब तोता, कबूतर, कौवा सामने की ओर नहीं देखते, वो बगल बगल देखते हैं। ठीक है, सामने की ओर नहीं देखते। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96, किस बीज को किस बीज को मिट्टी से बाहर आने में कम दिन लगते हैं? किस बीज को मिट्टी से बाहर आने में कम दिन लगते हैं? मसूर, चना, तिल, सरसों। तो आपको बता दें दोस्तों कि सरसों सरसों को मिट्टी से बाहर आने में सबसे कम दिन लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है हमारा 97, मलेरिया रोग फैलता है मक्खियों से, मच्छरों से, खून की कमी से, प्रदूषित वायु से। तो हम सभी जानते हैं कि मच्छरों से मलेरिया रोग मलेरिया रोग फैलता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है अंठानवे, नाइन्टी एट।
दिए गए समूहों में से कौन सा समूह एडवेंचर यानी चुनौतीपूर्ण कार्यों का है? खेलना, कूदना, तैरना, रिवर राफ्टिंग, ट्रैकिंग, पैरासेलिंग, मेला जाना, स्कूल जाना, बाजार जाना, नाचना, गाना बजाना। तो यह क्वेश्चन नंबर जो अट्ठानवे है, इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, इसको ध्यान से देखिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इससे संबंधित हमने भाग एक में भी बताया है कुछ, रिवर राफ्टिंग, ट्रैकिंग, पैरासेलिंग। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है 99। 99 क्वेश्चन है, मौसम की जानकारी के लिए क्या उपयोगी है? तारा, टूटता तारा, ग्रह, तारा और कृत्रिम उपग्रह। तो मौसम की जानकारी के लिए कृत्रिम उपग्रह उपयोगी है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 98, 99 का राइट आंसर डी हो जाएगा। मौसम की जानकारी के लिए कृत्रिम उपग्रह उपयोगी है। ठीक है, और लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 100, कौन से वाहन के समूह को पेट्रोल डीजल की आवश्यकता होती है? साइकिल, टांगा, बैलगाड़ी, ऊँट गाड़ी, बस, कार, ट्राईसाइकिल और साइकिल। तो हम सभी जानते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बस और कार ऐसे वाहन है जिसमें पेट्रोल डीजल की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों यह हमारा था CTET paryawaran 2020 का भाग 2, जिसमें 50 प्रश्न शामिल थे। अब हम नेक्स्ट डे को 50 प्रश्नों की श्रृंखला फिर से लेके आएंगे। तब तक के लिए तब तक के लिए आपसे विदा चाहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए। Thanks for watching.